आईए सबसे पहले ले चलते हैं आपको पराशर जील पराशर इशी एक हेक्टर के खेतर में फैली हुई नीले पानी की जील है इसके बारे में रहस्य मईबाद यहा है कि आज तक कोई भी इसकी गहराई नहीं ना पाया है यह समुद्र तल से 8,960 फीट की उन्चाई वर्थित है इसके बीच में एक टापू है जो हमेशा तैरता रहता है पुराने काल में महारिशी पराशर यहां पर तपस्या किया करते थे उनी के नाम पर इसका नाम पराशर जील पड़ा है तेरवी सदी में यहां पर पराशर रिशी के मंदिर की स्थापना की गई थी कहा जाता है यह मंदिर एक बच्चे के द्वारा केवल एक पेड़ की लकड़ी के द्वारा बनाया गया था कहानी यह है कि महाभारत के यूद के बाद जब पांचो पांडव देव कमरनाग जी के साथ लौट रहे थे तो देव कमरनाग जी को यह जगा बहुत ही सुन्दर लगी तो शक्तिशाली भीम ने अपनी कोहनी से एक पहाड पर प्रहार किया जिससे यह बहुत बड़ा गड़ा बन गया और इसी कड़े ने फिर जील का रूप ले लिया अगर रास्ते की बात करते हैं तो पराशर इशी मंडी शहर से सरसट किलोमेटर यानि 67 किलोमेटर दूर है मंडी से पराशर अगर आप टैक्सी पर या अपने कार पर जाते हैं तो आपको 2 गंटे 44 मिनट यानि की पौने 3 गंटे लगते हैं और यदि बाइक पर जाते हैं तो 5 गंटे लगते हैं